हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel technology tutorial 2.0। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं bihar Beltron data entry operator के लिए सेट प्रैक्टिस नंबर 13, जो कि एडिटोरिया बुक वॉल्यूम 2 का ये सेट प्रैक्टिस नंबर 13 है। तो चलिए बिना देर किए हुए आज का सेट प्रैक्टिस शुरू करते हैं। और इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया गया है और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए एक नंबर क्वेश्चन बताना है कि पेज ब्रेक प्रीव्यू में काम करते समय आप कर सकते हैं, तो मतलब क्या क्या उसमें ऑप्शन आपको मिल जाएगा क्या क्या करने का। तो ठीक से देखें कि प्रत्येक पृष्ठ का विराम कहाँ है, ये ऑप्शन मिल जाएगा। पेज ब्रेक जोड़ें या हटाएं, ये ऑप्शन मिल जाएगा। प्रिंट एरिया को बदल ले सकते हैं, ये सब क्या होगा कि उसमें आप कर सकते हैं प्रिंट प्रीव्यू में। तो ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा कि इनमें से सभी। चलिए अगला क्वेश्चन दो नंबर बताएंगे। दो नंबर क्वेश्चन है कि वेब मेल, वेब मेल किस पर होस्ट किया गया है। तो वेब मेल किस पर होस्ट किया गया है, तो वेब मेल जो है क्लाउड सर्विस पर, सर्विस सर्वर पर होस्ट किया गया। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। अगला तीन नंबर है कि विंडोज एक्सपी, विंडोज एक्सपी में कंट्रोल पैनल के अंदर आप निम्न में से किस आइकन का को आइकन पर क्लिक करके एक नया यूजर बना सकते हैं या किसी मौजूदा यूजर की सेटिंग में परिवर्तन कर सकते हैं। तो किस पर क्लिक करके, तो यूजर अकाउंट पर क्लिक करके एक नया यूजर बना सकते हैं। अगला बताएंगे चार नंबर क्वेश्चन। चार नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक नेटवर्क है जिसमें कंप्यूटर भौतिक रूप से एक दूसरे के निकट प्रायः एक ही इमारत में स्थित होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी लैन हो जाएगा। अगला पाँच नंबर क्वेश्चन बताना है कि एक सर्किट बोर्ड या मदरबोर्ड से जुड़ा मॉड्यूलेटर या और मॉड्यूलेटर क्या होता है। तो ये मॉड्यूलेटर क्या होता है, तो मॉड्यूलेटर होता है आंतरिक मॉडल मोडेम होता है। ऑप्शन डी सी जो है सही आंसर हो जाएगा इसका, आंतरिक मोडेम होता है। अगला देखेंगे छः नंबर क्वेश्चन, और छः नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में पहले से उपस्थित डॉक्यूमेंट्स को खोलने के लिए आप निम्नलिखित में से कौन सी कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग करते हैं। तो एम एस वर्ड में पहले से उपस्थित डॉक्यूमेंट को लेने के लिए यानी एम एस वर्ड में खोलने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, तो कंट्रोल ओ का उपयोग करते हैं। कंट्रोल ओ से क्लिक करेंगे तो क्या होगा, नया फाइल खुलकर आएगा। कंट्रोल एस से सेव होता है और कंट्रोल पी से प्रिंट प्रीव्यू, कंट्रोल एन से नया डॉक्यूमेंट लेने के लिए। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है सात नंबर। सात नंबर क्वेश्चन बना है कि इंटरनेट, इंटरनेट एड्रेस के निम्नलिखित डोमेन नाम एक्सटेंशन में से कौन सरकारी संस्थाओं का दर्शाता है। तो सरकारी संस्थाओं को कौन दर्शाता है, क्या उसका लास्ट में लगा हुआ रहता है, तो जियो भी लगा रहता है, डॉट जियो भी लगा रहता है उसमें। और डोमेन नेम कहा जाता है, डोमेन नाम एक्सटेंशन जो है, एक्सटेंशन डोमेन नाम जो एट द रेट डॉट के पहले जो होता है उसे अकाउंट नेम कहा जाता है, और ये लास्ट में जो लगा हुआ रहता है उसे कहा जाता है डोमेन नेम। उसी तरह से ईमेल आईडी में भी होता है अकाउंट नेम, और एट द रेट के बाद जो होता है उसे डोमेन नेम कहा जाता है, और दोनों को जोड़ने का काम करता है एट द रेट। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। अगला आठ नंबर है कि which of the following is an absolute cell reference. तो कह रहा है निम्नलिखित में से केन एक एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस है, कौन सा एब्सोल्यूट सेल सेल रेफरेंस है, तो डॉलर ए और डॉलर ए वन हो जाएगा। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। डॉलर लगाया जाता है लॉक के लिए।
अगला नौ नंबर क्वेश्चन है कि मेलिंग लेबल मेलिंग लेबल निम्नलिखित में से खाली स्थान का हिस्सा है। तो मेलिंग लेबल जो है किसका हिस्सा है? तो मेलिंग लेबल है मेन डॉक्यूमेंट का हिस्सा है, ऑप्शन बी सही आंसर है। अगला दस है कि एक मोडो मोडेम की आवश्यकता होगी यदि आप खाली स्थान चाहते हैं, तो क्या चाहते हैं उसके लिए मोडेम की आवश्यकता होगी? तो आपको अन्य कंप्यूटर से या फ़ोन लाइन केबल या वायरलेस कनेक्शन के उपयोग द्वारा इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए आपको मोडेम की आवश्यकता होता है, ऑप्शन सी सही आंसर है। अगला ग्यारह नंबर बताएंगे कि निम्न में से कौन सा एंटीवायरस प्रोग्राम का उद्देश्य नहीं है। तो निम्न में से कौन सा एंटीवायरस का प्रोग्राम का उद्देश्य नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कि बायर वायरस का नाम कॉपी करना, वायरस का नाम कॉपी करना और निरीक्षण के लिए माई माई माइक्रोसॉफ्ट को भेजना, ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर है। अगला बारह नंबर है कि विंडोज़ एक्सपी में माइक्रोसॉफ्ट पेंट चालू करने के लिए आप किस क्रम का अनुसरण करेंगे? तो माइक्रोसॉफ्ट पेंट पेंट जो है जिसमें आप डिज़ाइन करते हैं तो उसको चालू करने के लिए किस कैसे करेंगे, स्टेप बताना है। तो पहले क्या करेंगे, स्टार्ट पे, पे जाएंगे और ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे, उसके बाद एक्स सीरीज पे क्लिक करेंगे और पेंट वहाँ पे मिल जाएगा, पेंट पे क्लिक करेंगे तो पेंट जो माइक्रोसॉफ्ट पेंट होता है वो ओपन हो जाएगा, एक सीरीज में आपको मिल जाएगा। अगला तेरह नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में फार्मूला के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो कौन सा कथन गलत है ये बताना है। तो यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन ए में कि फार्मूला में मैथमेटिकल ऑपरेटर्स और लॉजिकल ऑपरेटर्स हो सकते हैं, ये होता है फंक्शन में, फार्मूला फंक्शन जो होता है फार्मूला में होता है ये मेथड ऑपरेटर्स। और दूसरा ऑप्शन है कि फार्मूला में सेल्स के संदर्भ में हो सकते हैं, सेल्स के संदर्भ में ये भी सही है। फार्मूला में टेक्स्ट या वैल्यू हो सकते हैं, तो ये भी आप जैसे टेक्स्ट या वैल्यू उसमें डालकर फार्मूला में लगाता है। लेकिन डी में जो दिया हुआ है कि एक फार्मूला में हच चिन्ह को शुरू शुरू होना चाहिए, तो हच नहीं इक्वल टू होता है। कोई भी फार्मूला लगाते हैं तो क्या लगाते हैं, इक्वल टू लगाते हैं शुरू में, तभी आप उसका उस फार्मूला काम करेगा। तो ऑप्शन डी जो है गलत दिया हुआ है। अगला बताएंगे चौदह नंबर क्वेश्चन, और चौदह नंबर क्वेश्चन है कि एक वर्कशीट में आप सिलेक्ट कर सकते हैं, वर्कशीट में सेलेक्ट कर सकते हैं तो कॉलम को सिलेक्ट कर सकते हैं, रो को सिलेक्ट कर सकते हैं और वर्कशीट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये तीनों सही सही होगा, सभी को सिलेक्ट कर सकते हैं आप। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। और कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल के साथ स्पेस होता है और रो को सिलेक्ट करने के लिए स्पेस के साथ सॉरी शिफ्ट के साथ स्पेस होता है। और पूरा वर्कशीट को सिलेक्ट करने के लिए आप ऊपर में होता है जहाँ पे रो और कॉलम का जो इस तरह से रो और कॉलम बनता है, तो यहाँ जो जगह होता है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो पूरा वर्कशीट सेलेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा अस्थायी क्षेत्र आपका पाठ और अन्य डाटा स्टोर और बाद में किसी अन्य स्थान पर उन्हें पेस्ट कर कर सकता है। तो इसे इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा क्लिप बोर्ड में चला जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा सोलह का आंसर।
और क्लिप जब भी कट या कॉपी करते हैं तो कहाँ जाकर जमा होता है, तो क्लिप बोर्ड में ग्रुप में जमा होता है, जो कि होम मेन्यू का सबसे फर्स्ट फर्स्ट ग्रुप है क्लिप बोर्ड ग्रुप। अगला सत्रह नंबर क्वेश्चन बताएंगे कि एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में वर्कबुक साझा करते समय आप परिवर्तन इतिहास नहीं रखना चाहते हैं, आप इसे कहाँ से सक्षम कर सकते हैं? तो कहाँ से सक्षम करेंगे, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कि शेयर वर्कबुक डायलॉग बॉक्स में एडवांस टैब, एडवांस टेंस जो होता है ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे बोला कि वर्क वर्कबुक साझा करते समय आप परिवर्तन परिवर्तन इतिहास नहीं रखना चाहते हैं, आप किसे आप इसे कहाँ से सक्षम करेंगे? तो शेयर वर्कबुक डायलॉग बॉक्स में एडवांस सेटिंग पे जाकर के करेंगे। ऑप्शन डी जो है सही आंसर है। अगला बताना है अठारह नंबर कि एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह के एक टेबल में नियत कॉलम की अधिकतम संख्या कितना होता है? तो एम एस वर्ड में मैक्सिमम कॉलम की संख्या होता है तिरसठ होता है। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर है कि वर्कबुक के प्रोटेक्शन के तहत एम एस एक्सेल में हम स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं जिसका आशय सीट सीट पर कुछ निर्देशों से है। इस संबंध में निम्नलिखित विकल्पों का सही निर्देश क्या है? तो सही इसमें से कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा मूव, उसके बाद इंसर्ट, उसके बाद डिलीट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए आगे चलते हैं बीस नंबर क्वेश्चन पे कि किसी सेल को कॉपी करने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी होता है, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल बी होता है, कट करने के लिए कंट्रोल एक्स होता है, कंट्रोल पी से होता है प्रिंट प्रीव्यू। चलिए आगे चलते हैं और अगला इक्कीस नंबर क्वेश्चन बताना है कि एक स्पाइरल आकार का ट्रैक फॉर्मेट खाली स्थान में मौजूद होता है। तो ट्रैक फॉर्मेट जो है कहाँ मौजूद होता है? तो ट्रैक फॉर्मेट ऑप्टिकल डिस्क में मौजूद होता है। ऑप्शन बी जो है सही आंसर है। चलिए बाईस नंबर बताना है कि किस प्रकार खाली स्थान प्रकार का वायरस रैम मेमोरी में अस्थायी रूप से रहता है। तो अस्थायी रूप से रहता है रेसिडेंट प्रकार का वायरस जो है रैम मेमोरी में अस्थायी रूप से रहता है। अगला तेईस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित ग्रुपों में से कौन सा ग्राफिकल फाइल एक्सटेंशन है? तो ग्राफिकल फाइल एक्सटेंशन है जेपीजी, जीआईएफ और बीएमपी। तो ऑप्शन डी जो है सही आंसर होगा इसका। अगला बताएंगे चौबीस नंबर। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा डायलअप इंटरनेट का उपयोग के बारे में सच है, यानी सही है। तो चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा डायलअप इंटरनेट का उपयोग के बारे में सच है। तो इसका क्या हो जाएगा, कौन सा सही है? तो ऑप्शन ए में देखेंगे बोल रहा है कि यह मौजूदा टेलीफोन सेवाओं का इस्तेमाल करता है। तो ऑप्शन ए जो है सही बोल रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला बताएंगे पच्चीस नंबर की एम एस एक्सेल में सेल फॉर्मेटिंग सेल फॉर्मेटिंग ऑप्शन के तहत आप बहुत सारे विकल्प देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उनमें से एक विकल्प नहीं है? तो कौन सा इनमें से विकल्प नहीं होता है? तो हाइड होता है, ऑटो फिल होता है, उसमें अनहाइड होता है, लेकिन टाइड जो है टाइड ऑप्शन नहीं होता है फॉर्मेटिंग ऑप्शन में। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है और फॉर्मेट जो ऑप्शन होता है होम में, होम टैब के सेल्स ग्रुप में होता है। चलिए आगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि एम एस पावर पॉइंट में करंट स्लाइड को डुप्लीकेट करने का शॉर्टकट की कंट्रोल डी होता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, कंट्रोल डी से होता है डुप्लीकेट स्लाइड। अगला सैंतीस नंबर सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोई सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है? तो कौन सा इसमें से सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है? तो डी बी टू जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है। अगला अट्ठाईस नंबर बताना है कि एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह में बुलेट बुलेटेड लिस्ट खाली स्थान के नीचे होता है। तो बुलेटेड लिस्ट होम टैब में होता है और होम टैब के पैराग्राफ ग्रुप में होता है। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा।
चलिए आगे बताएंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन कि M S Word M S Word screen में आप जूम कंट्रोल को कहाँ पाते हैं? जूम वर्ड स्क्रीन में आप जूम कंट्रोल को कहाँ, किस ऑप्शन में पाते, कहाँ पे मिलता है जूम, जो किस एरिया में मिलता है, एरिया का नाम बताना है, किस एरिया में मिलता है, तो बॉटम में मिलता है, कहाँ पे, तो राइट साइड में मिलता है जूम कंट्रोल। इसका आंसर उनतीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, बॉटम राइट साइड में। से मैक्सिमम एम एस वर्ड में पेज को जो है जूम कितना परसेंट कर सकते हैं, तो पाँच सौ परसेंट तक कर सकते हैं, जबकि एम एस पावर पॉइंट और एम एस एक्सेल में चार सौ परसेंट तक कर सकते हैं, तो इसे याद रखना है। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन बताना है, और तीस नंबर क्वेश्चन है कि computer H D D computer H D D पर एक विशिष्ट नाम वाली जगह खाली स्थान है जो किसी यूजर की हटाई गई फाइल और फोल्डर्स को रखता है। तो फाइल और फोल्डर को रखता है रिसाइकल बिन में। जब डिलीट करते हैं तो कहाँ चला जाता है, तो रिसाइकल बिन में चला जाता है। अगला बताएंगे इकतीस नंबर क्वेश्चन कि सेल में वर्तमान समय के लिए किस फंक्शन का उपयोग करते हैं। वर्तमान समय के मतलब हुआ करेंट टाइम लाना है, करेंट टाइम के लिए इक्वल टू टुडे जो फॉर्मूला होता है इक्वल टू टुडे, ये टुडे का फॉर्मूला लगाएंगे तो करेंट टाइम आ जाएगा। और नाउ जब लगाएंगे तो क्या आएगा, तो नाउ से आएगा डेट और टाइम, करेंट डेट और टाइम जो भी सिस्टम में आपका टाइम और डेट से रहेगा उसके हिसाब से आएगा। तो करेंट डेट और टाइम एक साथ लाने के लिए नाउ फार्मूला लगाएंगे और करेंट टाइम लाना है तो टुडे फार्मूला लगाएंगे। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर कि M S power M S Word दो हज़ार उन्नीस दस्तावेज में टेक्स्ट में दिखने वाले एक ईमेल पता हाइपर लिंक के रूप में दिखाया गया है। ईमेल पते को नियमित टेक्स्ट को में बदलने के लिए पते पर राइट क्लिक करें और उसे उसके बाद क्या करना होगा, तो उसके बाद क्या करना होगा, तो उसके बाद हाइपर लिंक हटाएंगे। ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर होगा कि चलिए आगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए सैंपल सैंपल डॉक्यूमेंट के पहले पैराग्राफ में एक ड्रॉप कैप है। यह सुविधा एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह के निम्नलिखित में से किस में मेन्यू या टैब में मौजूद होता है, तो किस मेन्यू या टैब में होता है, तो ये ऑप्शन होता है ड्रॉप डाउन टैब कहाँ होता है, तो इंसर्ट मेन्यू में होता है या इंसर्ट टैब में होता है। तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि एक स्प्रेडशीट का उपयोग करने का लाभ क्या है। लाभ बता पूछना है कि स्प्रेडशीट का लाभ क्या है, उपयोग करने का लाभ क्या है, तो गणना संचालित रूप से की जा सकती है ये, और परिवर्तनशील गणना स्वचालित रूप से अद्यतन हो सकता है, यानी कम समय में हो जाता है, अधिक लचीलापन हो सकता है, ये भी सही है। तो ये तीनों ऑप्शन सही है, यानी कि इनमें से सभी हो जाएगा। अगला पैंतीस है कि आप विद्यमान एक्सेल वर्कशीट डाटा और चार्ट को किसके प्रयोग द्वारा एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में बदल सकते हैं, तो H T M L document में बदल सकते हैं इंटर, इंटरनेट असिस्टेंट विजार्ड के द्वारा। ऑप्शन बी जो है सही आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं छत्तीस नंबर कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से <clears throat> कौन सा एक इनपुट डिवाइस है, तो इनपुट डिवाइस प्रिंटर इनपुट है, मॉनिटर इनपुट है, स्पीकर इनपुट है, बार कोड रीडर जो है आउटपुट डिवाइस है। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा।
अगला सैंतीस है कि निम्नलिखित में से कौन सी भाषा चौथी जनरेशन की कंप्यूटर भाषा है? तो चौथी जनरेशन कंप्यूटर कौन सा भाषा है? तो पाइथन जो है चौथी जनरेशन पीढ़ी की भाषा है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। अड़तीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र सही ढंग से नहीं लिखा हुआ है? तो किसी भी फॉर्मूला को लगाने से पहले इक्वल टू लगता है, तो ऑप्शन डी में देखेंगे इक्वल टू नहीं लगा हुआ है, तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। अगला स्लाइडो स्लाइड शो में पिछली स्लाइड पर जाने के लिए क्या शॉर्टकट की लगाते हैं, किस बटन को प्रेस करते हैं? तो पीछे जाने के लिए पी को प्रेस करते हैं और आगे जाने के लिए एन का उसी, और एक होता है पेज डाउन से भी जा सकते हैं और ऊपर जाने के लिए पेज अप से जा सकते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा पीछे जाने के लिए पी का प्रेस करेंगे। अगला है चालीस की निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर का एक उदाहरण नहीं है? तो हार्डवेयर का उदाहरण कौन सा नहीं है? प्रिंटर हार्डवेयर है, माउस हार्डवेयर है, स्कैनर हार्डवेयर है, इंटरप्रेटर जो है ये अलग है। ऑप्शन सी जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, बताना है इकतालीस नंबर क्वेश्चन कि एक्सेल एक्सेल में खाली स्थान एक प्री प्री कोडर कोडड सूत्र है जो जटिल गणना के लिए एक शॉर्टकट प्रदान करता है। तो कौन सा प्री कोडड है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फंक्शन, यानी फॉर्मूला एक प्री कोडेड सूत्र है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला बताना है बयालीस नंबर क्वेश्चन की निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है? तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण कौन सा है? तो डेटाबेस जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। अगला देखेंगे तैंतालीस नंबर क्वेश्चन कि एक एम एस एक्सेल एक एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह सीट में सी ए सिक्स और बी सिक्स सेल्स में क्रमशः माई और लाइफ लिखा है। सेल सी सिक्स में एक फार्मूला लगाया गया है कौन कैडिनेट का, कौन कैडिनेट और ए ए सिक्स और बी सिक्स लिखा हुआ है। तो ए सिक्स में जो माई लिखा हुआ है और बी सिक्स में लाइफ लिखा हुआ है। तो ये कौन कोऑर्डिनेट लगा है और कोई भी कंडीशन यहाँ पे नहीं लगा हुआ है, सीधा सीधी लिखा हुआ है ए सिक्स और बी सिक्स। तो कौन कोऑर्डिनेट से क्या होता है कि दोनों जुट जाता है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी माई लाइफ। अगर कोई कंडीशन लगा हुआ रहता है तो जिस तरह से कंडीशन लगेगा उस तरह से जोड़ा जाता है। चलिए यहाँ पे चौवालीस नंबर क्वेश्चन अब बताना है कि लॉजिकल फंक्शन को छोड़कर एक सूत्र परिणाम स्वरूप ट्रू या फॉल्स शब्द दिखाता है। तो ट्रू या फॉल्स किस फंक्शन की फंक्शन या फॉर्मूला जो होता है किसमें किस ऑप्शन में दिखता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन है, यानी इफ़ जो है ट्रू या फॉल्स मिलता है, परिणाम स्वरूप ट्रू या फॉल्स मिलता है इफ़ में। अगला पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल में संपूर्ण रो को सिलेक्ट करने के लिए खाली स्थान प्रेस करते हैं। तो एम एस एक्सेल में संपूर्ण रो को सिलेक्ट करने के लिए आ, क्या प्रेस करना होगा? तो संपूर्ण रो को सिलेक्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ स्पेस प्रेस करेंगे, जो कि अभी हम बताए थे रो को सिलेक्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ स्पेस और कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल के साथ स्पेस। तो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पे रो है तो रो सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ स्पेस प्रेस करेंगे। पैंतालीस का आंसर ए हो जाएगा। अगला छियालीस नंबर क्वेश्चन बताएंगे कि एम एस वर्ड में वर्ड में थेजारस थेजारस खाली स्थान के लिए उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, समानार्थक और विपरीतार्थक वर्ड के, के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला बताएंगे सैंतालीस की मेरे पास एक एम एस पावर पॉइंट में कई स्लाइड हैं और इनमें से कुछ में टेक्स्ट शब्द इंडिया उपलब्ध है। अब यदि इसमें स्लाइड यदि मैं स्लाइड सोटर व्यू में कंट्रोल एफ दबाता हूँ, स्लाइड सोटर के मतलब कि जितने भी स्लाइड होगा एक साथ आपको क्षैतिज में दिख जाएगा। और उसके बाद कह रहा है स्लाइड सोटर में जाकर के कि कंट्रोल एफ करेंगे, कंट्रोल एफ से होता है फाइंड एंड रिप्लेस, उस ऑप्शन में फाइंड का मतलब हुआ खोजना, तो दिखा दबाता हूँ और इंडिया को खोजता हूँ, वो स्लाइड कौन सी जिन्हें चुना जाएगा, तो इंडिया जिस जिस स्लाइड में लिखा हुआ रहेगा सभी स्लाइड को शो करेगा। तो ऑप्शन ए में है इंडिया शब्द वाली स्लाइड, सभी स्लाइड, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अगला बताना है अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कि खाली स्थान को माउस द्वारा नियंत्रित किया जाता है जो स्क्रीन पर विशेष स्थिति में अपना आकार बदल लेता है। तो अपना आकार बदल लेता है, क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा पॉइंटर को माउस द्वारा नियंत्रित किया जाता है जो स्क्रीन पर विशेष स्थिति में अपना आकार बदल लेता है। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है उनचास नंबर क्वेश्चन। उनचास नंबर क्वेश्चन बताना है कि एम एस वर्ड एम एल में एक सेल के लिए मुद्रा यानी जीरो शैली का उपयोग करने करने और बारह टाइप करने पर हमें मिलता है, तो क्या मिलता है? तो बारह के बाद जो है जीरो आएगा, तो बोला है बारह के बाद डिफ़ॉल्ट मुद्रक प्रतीक, ऑप्शन जो है बी हो जाएगा। मुद्रक प्रतीक जो है, मुद्रा जो प्रतीक होता है जो रुपया डॉलर ये सब कहाँ था, तो बारह के पहले आएगा। लेकिन यहाँ पे इस तरह से कि जीरो शैली का उपयोग करना है, तो जीरो शैली जीरो जो होता है बारह के बाद होता है, तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा उनचास का। अगला बताएंगे पचास नंबर की एक्सेल स्प्रेडशीट में पंक्तियों और स्तंभों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो एक्सेल में अधिकतम पंक्ति और रो की संख्या पूछा पूछ रहा है, कॉलम और रो की संख्या, तो यहाँ पे हो जाता है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर और स्तंभ की संख्या हो जाता है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी। तो ऑप्शन डी जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, ये कैसे पता चलेगा? तो आप कंट्रोल को दबा कर रखेंगे और रो को पता करने के लिए क्या करेंगे कि जो नीचे की ओर होता है रो बटन जो होता है एरो की जो होता है उसे प्रेस करेंगे तो लास्ट रो में चला जाएंगे और राइट वाले एरो को प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ तो लास्ट कॉलम में चला जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं और अगला, और उससे एक और तरीका है कि जब ऊपर में सबसे कॉलम नंबर एक, रो नंबर एक और कॉलम नंबर एक जो होता है, तो यहाँ पर जो जगह होता है वहाँ पे क्लिक करके रखेंगे, प्रेस राइट बटन को क्लिक, लेफ्ट बटन को क्लिक करके रखेंगे तो आपको कॉलम और रो की संख्या शो करेगा। अगला इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि जब हमें किसी सेल में सबसे छोटी संख्या का पता करना है, सबसे छोटी यानी मिनिमम, तो मिनिमम का फॉर्मूला लगाएंगे। अगला बावन है कि सेलों में से किसी कितनी सेलों का मान एक दृश्य मान के बराबर होता है, उसकी गणना करने के लिए हम किस फंक्शन का उपयोग करेंगे? तो किस फंक्शन का उपयोग करेंगे? इसका आंसर हो जाएगा काउंट if का। काउंट if से होता है जितने भी सेल को सेलेक्ट करेंगे जिस एरिया को, उस एरिया में जितने भी सेल रहेगा सभी को काउंट करके दे देगा।
चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन बताना है तिरपन नंबर की M S Word M S Word में वाक्य के आखिर शब्द को दिखाने के लिए, यानी लास्ट शब्द को दिखाने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? तो कंट्रोल के साथ इंड प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि लास्ट में चला जाएगा। अगला चौवन नंबर है कि एम एस वर्ड में किस विकल्प का उपयोग लेखकों द्वारा किए गए बदलावों को ट्रैक करने के लिए किया जाता है? तो ट्रैक करने के लिए किसका उपयोग किया, किया जाता है? तो ट्रैक चेंज का उपयोग किया जाता है। ये ऑप्शन कहाँ होता है? तो ये ऑप्शन होता है रेफरेंस टैब या रेफरेंस मेन्यू बोल सकते हैं। और इसमें चेंज ट्रैक चेंज में दो ऑप्शन होता है, जो कि चेंज ट्रैकिंग ऑप्शन होता है और एक होता है चेंज यूजर नेम। तो ये दो ऑप्शन होता है और ये होता है रेफरेंस मेन्यू में। तो इसे भी पूछ पूछता है कि किस मेन्यू में होता है ट्रैक चेंज ऑप्शन, तो रेफरेंस मेन्यू में होता है। अगला पचपन नंबर है कि सबसे अधिक तेज गति वाले प्रिंटर कौन है? सबसे अधिक तेज वाला प्रिंटर कौन सा है? तो लेजर प्रिंटर है सबसे अधिक तेज वाला प्रिंटर। अगला बताएंगे छप्पन नंबर की अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का संबंध निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो एप्लीकेशन के बारे में कौन सा सही है? तो ए में है कि यह उपयोगकर्ताओं के विशिष्ट कार्यों के लिए बनाया गया, तो ऑप्शन ए सही आंसर होगा, सही बोल रहा है। अगला बताएंगे संतावन नंबर क्वेश्चन, और संतावन नंबर क्वेश्चन ये रहा, बताना है कि एम एस पावर पॉइंट में विचार करें कि आपके पास दस स्लाइड है और आपके स्लाइड पाँच का चयन किया है, आप स्लाइड पाँच नंबर पाँच में है और कंट्रोल के साथ इंड प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि सबसे लास्ट स्लाइड में चला जाएंगे। जरूरी नहीं है कि दस स्लाइड, जितना भी स्लाइड रहेगा आप सबसे लास्ट स्लाइड में चला जाएंगे कंट्रोल इंड प्रेस करने से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्लाइड दस में, यानी लास्ट स्लाइड इसका दस है तो स्लाइड नंबर दस पे चला जाएगा। अगला बताना है अंठावन नंबर क्वेश्चन की निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट उपकरण नहीं है? तो कौन इसमें से आउटपुट उपकरण नहीं है? तो माइक्रोफोन जो है आउटपुट नहीं है, इनपुट है, जो कि जिसमें बोलते हैं तो आप उसमें इन करता है बात, तो ये क्या है, इनपुट है। प्लोटर, मॉनिटर, स्पीकर, ये सब आउटपुट है। अगला उनसठ नंबर क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड का उपयोग कर तैयार की गई रिपोर्ट में टेक्स्ट की कुछ विभिन्न श्रेणियाँ भिन्न श्रेणियाँ श्रेणियाँ होने की संभावना होते हैं जो थोड़ी अलग दिखाई देने लग चाहिए। इनमें शामिल है मुख्य टेक्स्ट है, जैसे कि मुख्य टेक्स्ट है, हेडर, हेडिंग और सब हेड, हेडिंग है, अध्याय और शीर्ष है, अवरुद्ध बंद उद्धरण है, ब्लॉक ऑफ कंटेंट्स एवं अन्य। तो ये सब ऑप्शन कहाँ मिलता है? इन श्रेणियों को खाली स्थान कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है इसे? और उसी उसका ग्रुप का नाम ही है, उसी का नाम से कहा जाता है, मतलब इस श्रेणियों को ये कहा जाता है। तो ग्रुप का नाम आपको बताना है, तो किस ग्रुप में ये सब मिलता है, जो कि होम मेन्यू के या होम टैब बोल सकते हैं। होम टैब में ही आपको मिलेगा। लास्ट में जो स्टाइल ग्रुप होता है वही स्टाइल ग्रुप कहा जाता है इसे। तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला देखते हैं साठ नंबर क्वेश्चन, और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड दस्तावेज में बुलेट की शैली बदलने के लिए क्या करना होगा। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि स्टेप दिया हुआ है कि उस बुलेट सूची का चयन करेंगे, यानी कि जो भी टेक्स्ट में बुलेट लगाना है उस पैराग्राफ को, सभी पैराग्राफ को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद होम टैब में जाएंगे, होम टैब में पैराग्राफ समूह यानी पैराग्राफ ग्रुप में जाएंगे। उसके बाद बुलेट के आगे तीर के निशान पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो भी बुलेट लगाना है वहाँ पे उस बुलेट को चूज करेंगे।
यानी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा आंसर, तो ऑप्शन डी डी हो जाएगा चेंज, यानी पहले से अगर लगा हुआ है तो चेंज होगा। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पे पहले से लगा हुआ है उसको चेंज करना ही है, यानी बदलना बोल रहा है तो चेंज करना है, तो जो भी लगाना है उसका उसे चूज करना होगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा चेंज बुलेट, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। तो आज का सेट प्रैक्टिस समाप्त हुआ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले सेट प्रैक्टिस में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।